किसान भाइयों, अगर आप भी आलू की फसल उगाते हैं और आपकी आलू में आलू का जो कंद का साइज़ रह जाता है दोस्तों, बहुत ही छोटा आकार देखने के लिए मिलता है, जिसकी वजह से जो आपकी आलू की जो पैदावार है वो बहुत ही कम हो जाती है और साथ ही साथ जो मंडी भाव होता है किसान भाइयों, वो भी आपको बहुत ही कम मिलता है। क्योंकि आलू में जो मोटे आलू की जो रेट होता है उसके मुकाबले अगर हम छोटे आलू का रेट देखें तो बहुत ही आधे रेटों में आपका जो आलू है वो जाता है। किसान भाइयों, एक औसत मैं आपको बता दूं कि एक एकड़ से जो आलू की पैदावार निकलनी चाहिए, कुफराज आलू की, जो कुखराज आलू आप लोग लगाते हैं, कम से कम साढ़े तीन सौ से चार सौ कट्टे तक की पैदावार जो होती है वो निकलनी चाहिए। जो आलू के सफल किसान हैं वो ये बात भली भांति जानते हैं और अपनी एक एकड़ ज़मीन से वो इतने कट्टे हर साल प्राप्त भी करते हैं। तो वो अपनी फसल में ऐसा क्या कार्य करते हैं जिसकी वजह से जो आलू के इतनी पैदावार वो ले पाते हैं, उन वो अपनी ज़मीन में क्या-क्या चीज़ें ऐसी करते हैं जिसकी वजह से जो उनका आलू का साइज़ है, जो उनकी पैदावार है वो इतनी निकल के आती है। आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। वीडियो को आखिर तक देखिएगा। चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों, साथ ही साथ मैं आपको बताऊंगा एक ऐसी दवा के बारे में, एक ऐसी खाद के बारे में जिसका इस्तेमाल करके जो आलू का साइज़ है उसको आप अपने खेत में मोटा कर सकते हैं। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो चलिए किसान भाइयों, जानते हैं शुरुआत से आपको अपनी ज़मीन को किस तरीके से तैयार करें जिससे जो आपका आलू का साइज़ है, जो पैदावार है वो बिल्कुल बरकरार रहे। तो सबसे पहले किसान भाइयों, जो किसान अपने एक एकड़ ज़मीन से साढ़े तीन सौ से चार सौ कट्टे की पैदावार ले रहे हैं, वो अपनी ज़मीनों में क्या करते हैं, शुरुआत से ही दोस्तों जब ज़मीन तैयार करते हैं तो अपनी ज़मीन को भरपूर मात्रा में जो हमारा देसी खाद होता है, जो वर्मी कंपोस्ट होता है दोस्तों, उसको भरपूर मात्रा में देते हैं, जिसकी वजह से शुरू से लेकर आखिर तक उनकी ज़मीन जो है इतनी जानदार रहती है, उनकी क्वालिटी इतनी बढ़िया रहती है मिट्टी की, जिसकी वजह से सारे पोषक तत्वों की कमी दूर होती है और आपकी जो आलू की पैदावार और साइज़ है दोस्तों बहुत ही बेहतरीन चलता है। ना तो आलू में कोई आपको बीमारी देखने के लिए मिलेगी, ना ही आपके आलू की फसल में जो पैदावार है उसमें आपको कोई भी गिरावट देखने के लिए मिलेगी। तो सबसे पहला काम आप यही करें, जब भी अपनी फसल की मिट्टी तैयार करते हैं अपनी खेती करने के लिए, तब उसके अंदर देसी खाद को भरपूर मात्रा में दें। दूसरा काम दोस्तों, दूसरा काम जब भी आप अपनी आलू की फसल को यूरिया देते हैं तो यूरिया देते समय दोस्तों खाली यूरिया का इस्तेमाल ना करें। यूरिया के साथ में जैसे आप सल्फ़र ले सकते हैं, यूरिया के साथ में तीन किलो प्रति एकड़ के हिसाब से आप सल्फ़र ले सकते हैं। अस्सी परसेंट जो दानेदार वाली आती है उसका इस्तेमाल करना है, वो आपको नब्बे या सौ रुपये किलो बड़े आराम से मिल जाएगी। दोस्तों सल्फ़र जो है हमारे पौधे की रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाता है। सल्फ़र का इस्तेमाल अगर आप करेंगे तो सल्फ़र से क्या होगा, आपकी जो 90 परसेंट बीमारी आने के चांसेस होते हैं, जैसे अर्ली ब्लाइट, लेट ब्लाइट, तना गलन, रूट गलन, जो हमारे सड़न आती है दोस्तों पौधे के अंदर, वो बिल्कुल कम हो जाएगी। 90 परसेंट चांसेस कम हो जाएंगे, पौधा आपका स्वस्थ होकर चलेगा, जड़ों का फैलाव ज़्यादा होगा, जिससे क्या होगा, आपके जो कंद हैं दोस्तों उनका साइज़ में बिल्कुल हंड्रेड परसेंट वृद्धि होने वाली है। तो दूसरा काम आपको यही करना है, यूरिया के साथ में आपको सल्फ़र का इस्तेमाल ज़रूर करना है। बात करते हैं तीसरे काम की दोस्तों। तीसरे काम में आपको क्या करना है, आपको जब भी जब आपकी फसल साठ दिन की हो जाती है, साठ से अस्सी दिनों के बीच में आ जाती है, तब आपको जीरो बावन चौंतीस जो एन पी के आता है उसका फोलियर स्प्रे करना है। एक किलो प्रति एकड़ के हिसाब से आपको लेना है एन पी के जीरो बावन चौंतीस। इसके साथ में दोस्तों आपको इस्तेमाल करना है बोरोन का। बोरोन जो बीस परसेंट वाला आता है, आप उसका इस्तेमाल कीजिए। ढाई सौ ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से आपको बोरोन और एन पी के दोस्तों एक किलो जीरो बावन चौंतीस का इस्तेमाल करना है एक एकड़ ज़मीन के लिए। इन दोनों का मिलाकर दोस्तों जब आपकी फसल साठ से अस्सी दिन के बीच में पहुंच जाए तब आप इसका इस्तेमाल करें, इसका स्प्रे करें और बहुत ही शानदार रिजल्ट आपको इसके देखने के लिए मिलेंगे। ये हो गया दोस्तों तीसरी चीज़। चौथी सावधानी आपको क्या रखनी है दोस्तों, जब भी आप अपनी आलू की फसल को पानी लगाते हैं तो आप आलू की फसल की जो खाड़ी है, जो दोस्तों डोल होती है, उसको पूरा ना भरें ऊपर तक, उसको कम से कम आधा दोस्तों आपको भरना है। पूरा भरते हैं क्या होता है, आपकी जो फसल है, आपकी जड़ है दोस्तों, वो कहीं ना कहीं कमज़ोर पड़ जाती है, पीलापन आ जाता है, जिसकी वजह से आपकी आलू की फसल में बहुत सारी बीमारियाँ भी पैदा हो जाती हैं और जो पैदावार है वो बिल्कुल घट जाती है। तो इसीलिए ये गलती कभी ना करें दोस्तों कि आपकी जो आलू की खाड़ी है, जो आपकी आलू का लेवल है दोस्तों, उससे जो पानी है वो आधा ही रहे आपके पौधे से। बाकी तो आपकी जो नमी है दोस्तों वो पूरी डोल पे पहुंच जाती है धीरे धीरे करके, और ठंड के मौसम में तो वैसे ही मिट्टी में हमारी नमी बनी रहती है। तो इसलिए आलू में जब भी आप पानी दें तो ये अवश्य ध्यान रखें कि आपकी आलू की जो खाड़ियाँ हैं वो पूरी ना भरी हों, सिर्फ आधी भरी रहें। तो चौथा काम दोस्तों ये हो गया। <clears throat> ये तरीका आप अपनाएंगे तो अगर ये तरीका आप अपनाते हैं तो आपका हंड्रेड परसेंट जो आलू है दोस्तों बिल्कुल मोटे निकलने वाले हैं, बहुत ही बढ़िया क्वालिटी के निकलने वाले हैं और कोई भी दिक्कत आपको अपनी फसल में देखने के लिए नहीं मिलेगी। अदरवाइज़ आपने ये सब चीज़ें कर रखी हैं लेकिन तब भी आपकी जो फसल है दोस्तों उसमें जो आलू है उसका साइज़ छोटा है, तो इसके बारे में दोस्तों मैं दवाई के बारे में आपको बता देता हूँ कि ऐसी दवाई भी आती है जिसका इस्तेमाल करके आप अपनी फसल में स्प्रे करेंगे तो आपके जो आलू का साइज़ है वो फूल जाएगा और वो मोटा हो जाएगा। तो जो दवाई आती है दोस्तों वो आती है बासफ कंपनी की लियोसिन के नाम से। यहाँ मैं तस्वीर दे रहा हूँ दोस्तों, बासफ कंपनी की जो लियोसिन आती है दोस्तों, आप इसका इस्तेमाल करें। लेकिन इसका इस्तेमाल दोस्तों बहुत ही सावधानी रखनी पड़ती है इसका इस्तेमाल करते समय। इसका जो इस्तेमाल होता है वो लगभग आलू की खुदाई से बीस दिन पहले करना है। जब आप आलू की खुदाई करने जा रहे हैं उससे बीस दिन पहले आप इस दवाई का इस्तेमाल करें। आपको सौ एम एल मात्र ये एक सौ चालीस या डेढ़ सौ रुपये की बड़े आराम से कहीं भी दुकान पर, जो केमिकल दुकान होती है वहाँ पर मिल जाएगी। इसका इस्तेमाल करने से दोस्तों आपका जो आलू का साइज़ है वो हंड्रेड परसेंट बढ़ जाता है। ये कैसे कार्य करती है मैं आपको बताता हूँ। इसका कोर्स होता है, ये दवाई का इस्तेमाल आपको दो बार करना है। एक तो आज जैसे आज अगर लगा रहे हैं खुदाई से बीस दिन पहले, फिर आज से दस से बारह दिन बाद आपको इसका इस्तेमाल दोबारा करना है। इसकी मात्रा की अगर मैं बात कर लूँ तो आपको सौ एम एल दवाई लगभग आपकी ढाई सौ लीटर पानी के लिए बहुत होती है। ये दवाई काफ़ी तेज़ होती है, अगर आपने इसकी दवाई की मात्रा में थोड़ी सी भी गलती करी तो आपकी जो फसल है उसको नुकसान पहुंच सकता है। तो इसका इस्तेमाल दुकानदार की सलाह से ही करें, किसी जो विशेषज्ञ हैं उनसे पूछ के ही करें लियोसिन दवाई का इस्तेमाल। दोस्तों ये दवाई क्या करती है, आपकी जो पौधे की वृद्धि है उसको रोक देती है, जो पौधे की बढ़वार है उसको रोक देती है। ये फिर आपका जो फल है उस पर कार्य करती है, फल को ये फुलाने का काम शुरू कर देती है और पौधे की ग्रोथ रोक देती है और मोटाई को बढ़ा देती है। ये कई किसान भाई अपने आलूओं में इस दवाई का इस्तेमाल करते हैं और बहुत अच्छी खासी पैदावार लेते हैं।
ये दोस्तों हो गई दवाई। दोस्तों अगर आप इस तरीके के दवाई का इस्तेमाल करते हैं तो आपकी जो आलू की फ़सल है वो बहुत ही बढ़िया निकलने वाली है। <clears throat> अगर आपकी फ़सल में कोई भी प्रकार का पीलापन या कुछ भी है दोस्तों, तो केवल एक ही दवाई मैं आपको बता रहा हूँ, थोड़ी महंगी ज़रूर है लेकिन दोस्तों बहुत ही शानदार रिजल्ट इसके आपको देखने के लिए मिलेंगे। सिंजेंटा कंपनी की जो एम स्टार आती है दोस्तों, एम स्टार टॉप, वो बहुत ही बढ़िया दवाई रहती है आलू में किसी प्रकार का पीलापन सड़न दूर करने के लिए। आप दोस्तों इसका इस्तेमाल समय समय पर करते रहें, बहुत ही शानदार रिजल्ट आपको देखने के लिए मिलेंगे। वरना आप जो सस्ते टेक्निकल आते हैं उनका इस्तेमाल भी कर सकते हैं। आप एम पैंतालीस का इस्तेमाल करते रहिए, वो हमारा जो कार्बन इंजन मैन को साफ़ आता है दोस्तों, आप उसका इंतजाम करते रहिए। इसके स्प्रे से दोस्तों आपकी फसल में जो रोग है कोई नहीं आएगा, ना पीलापन आएगा, ना कोई अर्ली ब्लाइट लेट ब्लाइट ऐसी जो समस्या होती है वो देखने के लिए नहीं मिलेगी। और जब भी आप अपनी फसल को जब पानी देते हैं तो पानी में भी दोस्तों ये अवश्य ध्यान रखें, कोई ना कोई कीटनाशक पानी के साथ में ज़रूर छोड़ें, जिससे हमारी जड़ से कोई भी अगर समस्या आती है तो वो भी आपकी फसल में ना आए। तो वीडियो की जानकारी अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। दोस्तों इसके अलावा मैं आपको बता दूं, अगर आप अपनी फसल को किसी प्रकार का टॉनिक या कोई दवा देना चाहते हैं तो दोस्तों ये जो आता है पीआई कंपनी का बायोविटा, इसके आलू में दोस्तों बहुत ही शानदार रिजल्ट है, आप इसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये सीवीड है, इसके अंदर आपको दोस्तों बहुत सारे जैसे कि sulphur, magnesium, calcium, boron, iron, magnesium, copper, zinc जैसे जो अपने पोषक तत्व होते हैं वो सभी की पूर्ति ये आपका बायोविटा कर देता है आपकी आलू की फसल में। इसका भी आप इस्तेमाल करें, बहुत ही शानदार रिजल्ट आपको आलू की फसल में देखने के लिए मिलेंगे। दोस्तों शुरू से लेकर आखिर तक चीज़ें बताई, इनका इस्तेमाल करके आप आलू का साइज़ भी बढ़ा सकते हैं और अपनी ज़मीन की क्वालिटी भी शुरुआत कर सकते हैं। तो वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक ज़रूर करके जाएँ। धन्यवाद दोस्तों।